नमस्कार साथियों, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। चीन असल में भारतीय सेना को कमज़ोर करने की फिराक में है और ये कमज़ोर क्यों कर सकता है, इसको आज हम जानने का प्रयास करेंगे। बात होगी नेपाल के बारे में। नेपाली सैनिक जो कि भारत की सेवा में लगे हुए हैं, भारत के लिए तमाम युद्ध ये जुता जिता चुके हैं। ये जो सैनिक हैं इनको हम जानते हैं गोरखा के नाम से। गोरखा रेजिमेंट भारत की सेना का एक अभिन्न अंग है और तमाम युद्ध इन्होंने भारत को जिताए हैं। और अब चीन प्रयास कर रहा है कि गोरखा सैनिकों को अपनी ओर शामिल कर ले। क्या ये प्रयास पहली बार है? तो ऐसा नहीं है, ये प्रयास पहले भी किए जा चुके हैं, लेकिन अब स्थितियाँ बदल चुकी हैं। इसीलिए आज का सेशन जो है वो थोड़ी सी चिंताओं को व्यक्त करने वाला है कि क्या भारत जो है एक, एक भारत को नुकसान क्या इससे हो सकता है। और इसी को आज हम अपने सेशन में जानने का प्रयास करेंगे कि चाइना कीन यानी कि चाइना जो है उत्सुक है to recruit Gorkha soldiers into PLA. PLA here stands for People's Liberation Army, जो कि चीन की सेना है। क्या चीन जो है पीएलए के अंदर गोरखा सोल्जर्स को शामिल करने के लिए उत्सुक है और क्या ये इनको अपनी सेना के अंदर शामिल करने में कामयाब हो जाएगा? असल में वजहें हैं वो हैं दो, दो मुख्य वजह हैं, क्या-क्या हैं उनकी हम चर्चा करेंगे। पहली बात होगी अग्निवीर योजना की। अग्निवीर योजना किस प्रकार से इसके बीच में आई है, और दूसरी जो बात होगी वो होगी केपी शर्मा ओली की फिलहाल जो सरकार बनी हुई है नेपाल के अंदर, जो कि एक कम्युनिस्ट सरकार है, कम्युनिस्ट सरकार है जो कि चीन के समर्थित सरकार है। क्या भारत को इससे नुकसान हो सकता है? ये मामला इसीलिए गंभीर हो चुका है। सबसे पहले बात करते हैं जो रीज़न है वो है अग्निपथ स्कीम के बारे में। इस सेशन के अंदर हम जानेंगे कि गोरखा रेजिमेंट का इतिहास क्या रखा, क्या रहा है, क्या शौर्य गाथा है गोरखा सैनिकों की और भारत को कितने महत्वपूर्ण है ये गोरखा सैनिक। अग्निपथ के बारे में अगर बात करते हैं तो भारत की सरकार ने अग्निपथ रिक्रूट, रिक्रूटमेंट स्कीम लेकर आए थे, जिसके अंदर साढ़े सत्रह से इक्कीस वर्ष के जो नौ-, नवयुवक थे, नौजवान थे, उनको भारतीय सेना में शामिल किया जाएगा। चार साल के लिए इनकी जॉब होगी, जो भी इनको पैसा वैसा दिया जाएगा वो सारी की सारी जानकारी थी। लेकिन मेन टर्म जो था इसका वो था चार साल का, चार साल का टर्म था। इसी को लेकर थोड़ा सा विवाद बढ़ा था। छियालीस हजार अग्निवीर जो हैं इस साल रिक्रूट, रिक्रूट भी हो चुके हैं, यानी कि उनकी प्रोसेस चल रहा है। ये अग्निवीर स्कीम जो थी इसके चलते भारत के अंदर तमाम जगह विरोध प्रदर्शन देखने को मिले थे। लेकिन उसके बाद जब सरकार ने इस नीति को ढंग से समझाया लोगों को कि बेरोजगारी जो है चार साल के बाद वो नहीं आएगी, बल्कि अलग-अलग स्टेट्स के अंदर बेहतरीन ऑप्शंस अग्निवीर्स के लिए अवेलेबल होंगे जब चार साल के बाद वो रिटायर होंगे। लेकिन उसके बाद नेपाल के अंदर जो है वो स्थितियां थोड़ी सी बदली। क्या हुआ था उसके अंदर, army starts training for Agniveer under new Agnipath scheme. Agnipath scheme के अंदर ट्रेनिंग भी इन जवानों की शुरू हो चुकी है।
Nepal stalls recruitment of Gorkhas in Indian army under Agnipath scheme. जो अग्निपथ स्कीम है उसके अंदर नेपाल की सेना मना करती है कि नेपाल के नागरिक अग्निवीर के अंदर भारत की सेना में शामिल नहीं होंगे। कारण क्या था? कारण था वही वाला कि चार साल के बाद इनका नेपाल के अंदर जब बेरोजगार होकर आएंगे तो इनका क्या होगा। India will recruit Gorkha soldiers from Nepal under Agnipath scheme. Bharat ने एक ऑफर दिया था कि अग्निपथ, अग्निपथ स्कीम के अंदर नेपाल के सैनिकों को भी हम शामिल करने वाले हैं इसके अंदर। लेकिन जब बात होती है नेपाल की सेना के बारे में या नेपाल की सरकार के बारे में, we are not going to change, जब कह रही थी नेपाल की सरकार कि ऐसी स्कीम जो है वो उसके अंदर हम अपने जवानों को नहीं भेजेंगे या फिर नेपाल के जो युवा हैं उनको इस स्कीम के अंदर नहीं भेजेंगे कि चार साल के बाद उनका भविष्य क्या होगा जो कि तय ना हो। लेकिन अगर बात करें तो we are not going to change Agnipath rules only for Nepalian Gorkhas, की सिर्फ गोरखा सैनिकों के लिए हम अग्निपथ के जो नियम हैं उनमें परिवर्तन नहीं करने वाले हैं, ऐसा भारत की सेना की तरफ से बयान आया। Kathmandu ask India to suspend recruitment. Nepal कहता है कि नेपाली जो यूथ है उसको अग्निपथ स्कीम के अंदर जो इनका भर्ती है उसको फिलहाल सस्पेंड कर दिया जाए। सस्पेंड करने का मुख्य वजह हमने जान ही ली है। Nepal misgiving on Agnipath could could hurt ties. असल में नेपाल के द्वारा जो अग्निपथ स्कीम का विरोध के च-, विरोध दिखाने के लिए जो नेपाली युवाओं को अग्निपथ में शामिल करने से मना किया गया था, वो जो है भारत और नेपाल के संबंधों को हर्ट कर सकता है। ये बात भी न्यूज़ के अंदर तमाम तरह से डेक्कन हेराल्ड नाम की ये खबर देखते हैं प्रकाशित हुई थी। 2023 में भी एक नेपाल साल 2023 में एक भी नेपाली गोरखा भारतीय सेना में शामिल नहीं हो पाएगा। नेपाल की कम्युनिस्ट सरकार ने भारतीय सेना में शामिल होने के लिए गोरखाओं को अनुमति नहीं दी है। नेपाल सरकार की परमिशन ना देने की वजह से अग्निपथ स्कीम है। नेपाल को भारत की योजना से आपत्ति है। पहली हमने बात देखी अग्निपथ स्कीम के बारे में, चार साल की स्कीम थी। और दूसरी जो हम बात देखते हैं जो कि चीन की कम्युनिस्ट सरकार के बारे में है। चीन की कम्युनिस्ट सरकार के जो बड़े नेता हैं के पी शर्मा ओली, उनका कहना है कि हमारे संबंध यानी कि नेपाल, नेपाल के संबंध चीन से भी अच्छे हैं। नेपाल एक तरफ चीन से भी अच्छे संबंध रखता है और नेपाल जो है पाकिस्तान से भी अच्छे संबंध रखता है। तो फिर नेपाल के युवा भारत की तरफ से चीन और पाकिस्तान से क्यों लड़ें, इससे नेपाल को क्या फ़ायदा होगा? ये बात जो है पॉलिटिकल बात जो है इनके द्वारा बोली गई। दूसरी वजह ये है कि नेपाल के जो गोरखा सैनिक हैं वो भारत के अंदर शामिल नहीं होते। बात करते हैं थोड़ी सी गोरखा के, गोरखा सैनिक जो हैं उनकी शौर्य गाथा जो है उसके बारे में। हम जो जानते हैं जनरल बिपिन रावत साहब जो कि हमारे भारत के पहले चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ हैं, हालांकि मृत्यु को शहीद ये हो चुके हैं।
ये भी गोरखा रेजिमेंट से इलेवेंथ गोरखा राइफल से ही संबंध रखते थे। ये हालांकि भारतीय हैं लेकिन गोरखा राइफल से ही ये निकल कर आए थे और भारत के सर्वोच्च पद पर पहुंचे। दूसरे व्यक्ति हैं वो हैं सैम मानेकशॉ। इनको हम जानते हैं 1914 से लेकर 2018, 2008 तक भारत की सेवा इन्होंने की थी। देश के पहले फील्ड मार्शल के नेतृत्व में भारत ने 1971 का युद्ध जीता था। सिर्फ 13 दिनों में ही पाकिस्तान की सेना को समर्पण करना पड़ा था। ये जो वीर हैं ये भी आते हैं इसी गोरखा रेजिमेंट से। इनके द्वारा जो कहा गया था, Sam field marshal Sam Manekshaw के द्वारा एक बड़ी बेहतरीन वाक्य बोला गया था जिसके अंदर बताया गया है, if a man says he is not afraid of dying, कि यदि कोई व्यक्ति आपसे कहता है कि उसे मरने से डर नहीं लगता, इसके सिर्फ दो मतलब हो सकते हैं, या तो वो व्यक्ति झूठ बोल रहा है या फिर वो व्यक्ति गोरखा है। मतलब गोरखा ऐसे हैं लोग, गोरखा ऐसी रेजिमेंट है जिन लोगों को मरने से डर नहीं लगता है। गोरखा असल में हैं कौन? तो नेपाली सैनिकों को गोरखा कहा जाता है। इनका नाम दुनिया के सबसे खतरनाक सैनिकों में शामिल होता है। गोरखा नाम पहाड़ी शहर गोरख गोरखा से आया है। नेपाल के अंदर एक शहर है गोरखा, वहां से ये आया है। इसी शहर से नेपाली साम्राज्य का विस्तार शुरू हुआ था। गोरखा नेपाल के मूल निवासी हैं। इन्हें ये नाम 8वीं सदी में हिंदू संत योद्धा श्री गुरु गोरखनाथ ने दिया था। जो गुरु गोरखनाथ थे हमारे एक संत, वो नेपाल में इन सैनिकों को नाम दिया था कि ये गोरखा नाम जो है इन्हीं के द्वारा दिया गया था। गोरखा रेजिमेंट के जवानों की पहचान क्या है? तिरछी गोरखा हैट और उनकी खुरकी है। खुरकी एक तरह का चाकू होता है जो कि आगे की तरफ से मुड़ा हुआ होता है। गोरखा रेजिमेंट का नारा होता है जय महाकाली आयो गोरखाली, ये इनका नारा है। खुकरी यदि आप देखेंगे तो कुछ इस प्रकार से एक मुड़ा हुआ चाकू होता है जो कि गोरखाओं का एक मुख्य हथियार होता है। गोरखा सैनिक अपनी बहादुरी के लिए पूरी दुनिया के अंदर जाने जाते हैं। फिलहाल दो देशों की सेना के अंदर ये शामिल हैं, एक है भारत और दूसरा है यूके। असल में यूके क्यों? क्योंकि ब्रिटेन का ही एक राज्य हुआ करता था भारत, ब्रिटेन का ही शासन में भारत रहा करता था और शुरुआत में ब्रिटेन ने ही गोरखा रेजिमेंट की नींव रखी थी भारत के अंदर। और उसके बाद 1947 में जब भारत आज़ाद हुआ था तो गोरखा रेजिमेंट को भी बांटने का समय आया। तो 60% सैनिक जो थे वो रखने थे भारत की तरफ और 40% सैनिक जो थे वो जाने थे ब्रिटेन के साथ में। लेकिन कुछ सैनिकों ने मना कर दिया कि हम नहीं जाएंगे यूके के अंदर, भारत के अंदर ही हम सेवा देंगे। इसी वजह से भारत के अंदर ज़्यादातर सैनिक जो है वो काम करते हैं। हालांकि यूके के अंदर भी फिलहाल गोरखा के सैनिक जो हैं, गोरखा जो हैं वो सेना के अंदर फिलहाल तैनाती लेते हैं। गोरखा रेजिमेंट भारतीय सेना का अभिन्न हिस्सा है। गोरखा रेजिमेंट ने देश के लिए कई सफल ऑपरेशन को अंजाम दिया है और दुश्मनों को धूल चटाई है। 1971 में पाकिस्तानी सेना पर हुई जीत को विजय दिवस के रूप में मनाता है भारत। इस युद्ध में गोरखा रेजिमेंट ने बड़ा शौर्य दिखाया था। तत्कालीन पूर्व पाकिस्तान के सिलहट में, पूर्वी पाकिस्तान जिसको आज हम बांग्लादेश के नाम से जानते हैं, उसमें एक जगह है सिलहट। सिलहट में 6000 पाकिस्तानी सैनिकों के सामने गोरखा रेजिमेंट के करीब 800 जवान थे।
फिर भी युद्ध के दौरान डर के मारे पाकिस्तानी सैनिकों ने हथियार डाल दिए। 800 जवानों के सामने 6000 जवान जो हैं वो हथियार डाल देते हैं। कितना डर है गोरखाओं का पाकिस्तान के अंदर, वो इससे ही दिखाई दे जाता है। गोरखा रेजिमेंट के सूरवीरों के सामने घुटने टेक दिए थे। पाकिस्तानी सैनिक पूरे 9 दिन भी गोरखा रेजिमेंट के सामने नहीं टिक पाए थे। बात करते हैं तस्वीरों से, तो तस्वीर में आप देखते हैं खुकरी लेकर ये बड़े से बड़े ऑपरेशन को, खतरनाक से खतरनाक ऑपरेशन को ये अंजाम देते हैं। पहाड़ी क्षेत्र में लड़ने के सबसे ज़्यादा काबिल यदि माना जाता है कोई तो वो गोरखा ही माने जाते हैं, क्योंकि नेपाल जो है पहाड़ी एरिया है और पहाड़ पर रहने की इन्हें आदत है। और चीन इनको अपनी तरफ क्यों करना चाहता है, तो कारण है चीन को पहाड़ी क्षेत्र की नॉलेज नहीं है, पहाड़ी क्षेत्र की एक्सपर्टीज़ नहीं है। पहाड़ी क्षेत्र में किस प्रकार से ऑपरेशन किए जाते हैं, चीन के सैनिक पहाड़ों पर जाने से डरते हैं, उनकी काउंसलिंग वगैरह कराई जा रही है। इसी सेशन के अंदर आगे हम जानने वाले हैं कि क्या-क्या इसका मायने रखते हैं। फिलहाल की अगर बात करते हैं तो ये आंकड़ा अलग-अलग जगह पर आपको अलग-अलग दिखाई दे सकता है। फिलहाल चौंतीस हज़ार नेपाली जवान हैं, कहीं चालीस हज़ार का आंकड़ा भी दिखाई देता है। हालांकि पैंतीस हज़ार, तीस हज़ार से ज़्यादा गोरखा सैनिक जो हैं भारतीय सेना में फिलहाल काम कर रहे हैं। इतिहास की अगर बात करते हैं तो कब से गोरखा रेजिमेंट भारत का हिस्सा है, तो 1816। बात है 1814 की, भारत पर अंग्रेजों का कब्जा था। अंग्रेज नेपाल पर भी कब्जा करना चाहते थे, इसलिए उन्होंने नेपाल पर हमला कर दिया। ये युद्ध एक साल से भी लंबे समय तक चला था। साल 1815 में ईस्ट इंडिया कंपनी और नेपाली राजशाही के युद्ध में नेपाल को हार मिली थी। इस युद्ध में गोरखा सैनिकों की बहादुरी देखकर British commander sir David Ochterlony काफ़ी प्रभावित हुए थे। बाद में जब 1816 में अंग्रेजों और नेपाली राजशाही के बीच सुगौली की संधि हुई तो ईस्ट इंडिया कंपनी में गोरखा रेजिमेंट बनाने का निर्णय हुआ था। उसी वक्त से यह रेजिमेंट indianarmy का हिस्सा है। अंग्रेजों से युद्ध के बाद 24 अप्रैल 1815 को गोरखा रे-, गोरखा रेजिमेंट जो है उसकी नींव पड़ी थी। ब्रिटिश इंडिया की सेना में रहते हुए गोरखाओं ने दुनिया भर में कई अहम जंग लड़ी हैं। दोनों विश्व युद्ध में गोरखा सैनिक थे। बीबीसी की रिपोर्ट के मुताबिक दोनों विश्व युद्ध में करीब तैंतालीस हजार गोरखा सैनिकों की मौत हो गई थी। आज़ादी के बाद नवंबर 1947 में, असल में जब आज़ाद हुआ भारत 1947 के अंदर, तब जो संकट आया था वो ये था कि गोरखा रेजिमेंट जो है उसको कहाँ शामिल रखा जाए, क्योंकि भारत जो है एक स्वतंत्र राष्ट्र बनने वाला है। तो नेपाल, भारत और यूके के बीच में या कहें ब्रिटेन के बीच में एक संधि हुई थी। नवंबर 1947 में यूके, भारत और नेपाल के बीच एक त्रिपक्षीय समझौता हुआ। इसके तहत ब्रिटिश और भारतीय सेना में नेपाली गोरखाओं की भर्ती की जाती है। आज़ादी के समय ब्रिटिश सेना में गोरखाओं की 10 रेजिमेंट हुआ करती थी। समझौते के तहत 6 रेजिमेंट भारत और 4 रेजिमेंट ब्रिटिश सेना का हिस्सा बनी, लेकिन 4 रेजिमेंट के कुछ सैनिकों ने ब्रिटेन जाने से मना कर दिया। तब भारत ने 11वीं रेजिमेंट अपने लिए बनाई थी। अग्निपथ का नेपाल में विरोध क्यों हुआ? अग्निपथ को लेकर भारत में दो बातों पर विवाद था। पहला था कि ये चार साल के बाद इन युवाओं का क्या होगा, दूसरा ये कि सेना में चार साल सेवा करने के बाद भी इन्हें पेंशन नहीं मिलेगी तो ये गुजारा कैसे करेंगे। इन्हीं दो दो बातों पर नेपाल में विवाद हुआ था। नेपाल के पूर्व प्रधानमंत्री के पी शर्मा ओली की सरकार में विदेश मंत्री रहे प्रदीप ग्यावली के मुताबिक अग्निपथ योजना उन्नीस सौ सैंतालीस की त्रिपक्षीय संधि का उल्लंघन है। उन्नीस सौ सैंतालीस की त्रिपक्षीय संधि के बाद जिन सेवा शर्तों और सेवा अवधि के साथ नेपाल के नागरिकों को भारतीय सेना में भर्ती किया जा रहा था, उनमें अचानक हुए बदलाव को कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ नेपाल, जो कि मार्क्सवादी और लेनिनवादी दोनों का एकीकृत है, ये स्वीकार नहीं करेगी। उन्होंने कहा कि हमारी पार्टी चाहती है कि भारतीय सेना में नेपाली गोरखाओं की भर्ती नीति की समीक्षा होनी चाहिए। हमारे नागरिक किसी दूसरे देश की सेना में जाकर किसी तीसरे देश से क्यों लड़ेंगे? हम भारत से भी अच्छा संबंध चाहते हैं और चीन से भी, पाकिस्तान से भी हमारा द्विपक्षीय संबंध है। हमारे लोग भारत के लिए चीन और पाकिस्तान से क्यों लड़ें? प्रदीप ने यह भी कहा कि सेना में भर्ती के बाद भारत से करोड़ों डॉलर की पेंशन और सैलरी आती है, लोगों को रोजगार मिलता है। इन दोनों पक्षों के आधार पर त्रिपक्षीय संधि की समीक्षा की फिलहाल जरूरत है। हर साल भारतीय सेना में तेरह हजार गोरखा भर्ती होते हैं। भारतीय सेना में चालीस हजार के करीब गोरखा सैनिक हैं। फिलहाल जो आंकड़ा हमने देखा, एक जगह चौंतीस हज़ार, छत्तीस हज़ार, यहाँ चालीस हज़ार लिखा हुआ है। चालीस हज़ार के करीब गोरखा सैनिक हैं, जबकि डेढ़ लाख रिटायर्ड हैं। इनकी सैलरी और पेंशन पर भारत हर साल अनुमानित चार हज़ार दो सौ करोड़ रुपए खर्च करता है। ये रकम नेपाल के रक्षा बजट से भी ज़्यादा है। मतलब ये बयालीस सौ करोड़ रुपए जो हैं वो जाते हैं नेपाल के अंदर भारत के द्वारा as a pension to the Gorkha. Gorkha के लिए पेंशन की तरह ये पैसा दिया जाता है। इसलिए अगर पेंशन बंद होती है तो इससे नेपाल की अर्थव्यवस्था को गहरा नुकसान होगा, क्योंकि बहुत बड़ा आय का स्रोत है ये। अब बात आती है चाइना के जंप की। ये जो हमने मामला देखा कि गोरखा प्लस नेपाल और इंडिया का विवाद क्या है, इसके बीच में फ़ायदा उठाना चाहता है नेपाल। नेपाल में jump to the recruit Gorkha soldiers. Nepal क्या, क्या चाइना जो है वो शामिल कर सकता है जो गोरखा सैनिक हैं उनको अपनी सेना के अंदर? तो बात जो निकल कर आती है क्यों ये शामिल करना चाहता है, तो फर्स्ट जो रीज़न है वो है to deepen political and economic integration with Nepal. Nepal के साथ अपने राजनीतिक संबंधों और साथ में जो इनके व्यापारिक संबंध है उनको बढ़ाने के लिए ये जो है ऐसा काम कर सकता है। दूसरा रीज़न है to turn Nepal into transit station for commerce into South Asia और as buffer where China expects to defend its sovereignty and territorial integrity if needed, depending on how relations with India evolve in the decades ahead. India के साथ में पिछले दशक से संबंध खराब हो रहे हैं नेपाल से लगातार, लेकिन पहले जो थे संबंध काफ़ी अच्छे हुआ करते थे, उन संबंधों को खराब करना चाहता है। तीसरा कारण है to create a Sinocentric order in South Asia because it knows it can not harbour ambitions to become a global hegemon unless it's fully control its periphery. जब तक अपने आसपास के देशों को ये कंट्रोल नहीं करेगा चीन, तब तक ये एक वर्ल्ड की सुपर पावर नहीं बन सकता है, अपना वर्चस्व ये बरकरार नहीं कर सकता है। ये इसके तीन कारण है। China's PLA battle mental health crisis, और जो कारण निकल कर आता है वो है पीएलए यानी कि पीपल्स लिबरेशन आर्मी, जो कि चीन की सेना है, वो जब पहाड़ पर चढ़ती है तो उनकी मेंटल हेल्थ जो है वो ख़राब हो जाती है, क्योंकि इंडिया ताइवान को लेकर स्ट्रेस के अंदर चल रहे हैं फिलहाल इनके सैनिक। The People's Liberation Army has introduce counselling services, इनकी फिलहाल काउंसलिंग कराई जा रही है जिससे कि जो चीन के सैनिकों के अंदर डर है उसको कम कराया जा सके। PLA struggles with altitude sickness, altitude sickness मतलब जहां ऊंचाई बढ़ती है वहां पर बीमार हो जाना। लक्षण इसके उल्टियां वगैरह होती हैं, ऑक्सीजन की कमी हो जाती है। जब 2500 से 3000 मीटर की ऊंचाई से ऊपर जब सिपाही चढ़ता है तो ब्रेथलेसनेस यानी कि सांस लेने लेने में समस्या होती है, टायर्डनेस थकान होती है, हेडेक सर दर्द होता है, ये सारी चीज़ें होती हैं। और दूसरी तरफ हैं गोरखा सैनिक। चीन के सैनिकों को इन सब चीज़ों की आदत बिल्कुल नहीं है, इन्हें पहाड़ी क्षेत्र में हाई अल्टीट्यूड पर युद्ध करने का अनुभव बिल्कुल नहीं है। लेकिन दूसरी तरफ जब बात आती है गोरखा सैनिकों की, तो ये नेपाल के अंदर ऊंची पहाड़ियों पर ही पैदा होते हैं, वहीं पर ये बड़े होते हैं, इन्हें वहाँ की जो टेरेन है पूरी जानकारी होती है और इन्हें कोई समस्या पहाड़ी एरिया में नहीं होती। इसीलिए दुनिया के अंदर कहा जाता है कि पहाड़ी क्षेत्र में युद्ध के मामले में सबसे खतरनाक सेना यदि किसी देश के पास है तो वो भारत के पास है। India has largest most experienced mountain army in the world, कि भारत के पास माउंटेन आर्मी पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा एक्सपीरियंस्ड और सबसे ज़्यादा एक्सपर्ट है। ये बात किसके द्वारा बोली गई है? चाइनीज़ मिलिट्री एक्सपर्ट के द्वारा ही ये बात बोली गई है। जो डर है गोरखाओं का चीन के अंदर वो साफ दिखाई देता है और चीन किस प्रकार से गोरखाओं को भारत से तोड़ना चाहता है ये संकेत जो हैं साफ-साफ फिलहाल दिखाई देते हैं। China wants to know why Nepal's young men are joining Indian army. चीन इसके ऊपर रिसर्च कर रहा है, शोध कर रहा है, जासूसी करा रहा है कि नेपाल के जो युवा हैं वो भारतीय आर्मी में शामिल आखिर क्यों होते हैं। भारत के साथ उन्नीस सौ बासठ के युद्ध के बाद पाकिस्तान पीएलए, मतलब ये चाइना की पीएलए जो है पीपल्स लिबरेशन आर्मी ने नेपाल गोरखा सैनिकों का अनुरोध भी किया था, लेकिन नेपाल ने इस अनुरोध को ठुकरा दिया था। उन्नीस सौ बासठ के युद्ध के बाद जब चाइना ने देखा कि गोरखा की जो रेजिमेंट है किस प्रकार से वो लड़ी थी बहादुरी से, उसके बाद चाइना चाहता था कि गोरखा सैनिकों को अपनी ओर कर ले, लेकिन नेपाल ने उस समय मना कर दिया था। अगर नेपाली गोरखा चीन की पीपल्स लिबरेशन आर्मी में जाते हैं तो चीन, भारत और ब्रिटेन के बाद ऐसा तीसरा देश बन जाएगा, मतलब फिलहाल भारत और ब्रिटेन के अंदर सेवा देते हैं गोरखा, और चीन जो है ऐसा अगला देश बन जाएगा जहां पर ये गोरखा सैनिक अपनी सेवा देंगे। लेकिन यदि ऐसा होता है तो भारत के लिए निश्चित ही ये बड़ा नुकसान है और हमें पूरा विश्वास रखना चाहिए हमारे जो सरकार है, हमारे जो विदेश के जो स्पेशलिस्ट एक्सपर्ट्स हैं कि वो इस मामले का कोई ना कोई हल ज़रूर निकाल लेंगे और इसका हल बिल्कुल निश्चित रूप से सोच रखा होगा, जो कि जल्दी ही अप्लाई होगा। खबरों में जैसे ही आता है आपके साथ साझा करने का प्रयास उसको ज़रूर किया जाएगा। उम्मीद है साथियों पूरा सेशन आपको अच्छा लगा हो, पसंद आया हो। वीडियो को लाइक करना, अपने साथियों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और अगर चैनल पर नए हैं तो परिवार में आपका बहुत बहुत स्वागत है। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। मिलेंगे अगले सेशन में, तब तक के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।